Hello, good morning sir, tally tips में आपका स्वागत है। आज की tally tips हम स्टार्ट करते हैं। आज की tally tips एक्चुअली जो पिछली एक tally tips जो बनाई थी, टिप्स नंबर 27, जिसमें मैंने बताया था कि आपको invoice number के पीछे फाइनेंशियल ईयर ऐड करना हो तो आप किस तरह से ऐड कर सकते हो और वो ऐड करना क्यों ज़रूरी है वो भी मैंने कल उस वीडियो में आपको बताया था। अब उसके रेफरेंस में ही ये वीडियो है कंटिन्यू में, इसका सेकंड वीडियो, कि अगर आपका डेटा एंट्री हो चुका है यानी आपका फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो चुका है नया और आपने उस तरह से सेट नहीं किया हुआ है और आपने इनवॉइसेस बना दिए हैं और आप बीच में से बनाना चाहते हो, मतलब बीच में आप सेट करना चाहते हो, नंबरिंग मेथड को ऑल्टर करना चाहते हो और पीछे फाइनेंशियल ईयर ऐड करना चाहते हो, तो अगर आपने उस वीडियो में जो बताया है उस तरह से करोगे तो क्या प्रॉब्लम होगी वो मैं सबसे पहले आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो कृपया करके आप आपका अगर फाइनेंशियल ईयर, आप अगर फाइनेंशियल ईयर के बीच में आपके ट्रांजैक्शन हो चुके हैं और आप invoice number के पीछे फाइनेंशियल ईयर ऐड करना चाहते हो तो वीडियो नंबर 27 में जो मेथड बताया है वो आपको नहीं करना है। अगर वैसा करोगे तो आपके सारे नंबर चेंज हो जाएंगे। तो क्या होगा वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। और अगर आपको करना हो करन्ट फाईन्नसियल यर के बीच में तो क्या करना पड़ेगा, तो आप आगे से जो भी आपके इनवॉइसेस बनेंगे जिसके invoice number के पीछे आपका फाइनेंशियल ईयर ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर पीछे फाइनेंशियल ईयर ऐड करना हो तो सफिक्स में लिखना होता है और आगे ऐड करना हो तो प्रीफिक्स में लिखना होता है। तो देखिए कि सपोज मान लीजिए कि आपने अभी तक इनवॉइस बना दिए हैं, तो सपोज आज है 17/9/2020, तो आज की डेट का जो लास्ट invoice number है वो 20 है, ठीक है। अब आप उस वीडियो में जो दिखाया है उस हिसाब से करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे जाके आप यहाँ पे जाके कल कल की तारीख क्या है, अठारह, एटीन नाइन। तो सबसे पहले तो क्या होगा कि tally ये 18 तारीख को एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। तो आप अगर ऐसा करने जाओगे तो ये होगा ही नहीं, ठीक है। और आपने ऐसा नहीं किया और आपने सपोज ऐसा कर दिया, कि यहाँ पे आपने ऐसा कर दिया, जाके एस लिख दिया और यहाँ पे आपने पीछे लिख दिया बीस डैश इक्कीस और सेव कर दिया। तो क्या होगा कि सारे नंबर चेंज हो जाएंगे। देखिए इस तरह से हो जाएंगे, आगे एस और पीछे बीस इक्कीस ऐसा ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो अगर सपोज मान लो गलती से भी आपने ऐसा कर दिया और नंबरिंग ऐसे हो गए हैं, तो क्या करना है वापस उसको पहले जैसा लाने के लिए आपको same account info, voucher type, alter, sales में जाना है और यहाँ पे यूज एडवांस कॉन्फ़िगरेशन को यस करना है और जैसा था वैसा रख कर देना है, यानी यहाँ से एस को निकाल देना है और यहाँ से ये बीस इक्कीस को भी निकाल देना है। एक बार एस्केप की प्रेस करना तो वो निकल जाएगा और फिर एंटर मार देना, तो ये निकाल देना है। तो वापिस जो पहले नंबर थे वैसे नंबर हो जाएंगे। Display account book sales register, तो ये जैसे जिस तरह से नंबर थे वैसे हो जाएंगे। अब आपको आगे से करने हैं, ठीक है, पुराने के जो नंबर है वो वैसे ही रखने हैं कि जिसमें पीछे फाइनेंशियल ईयर लिखा हुआ नहीं आएगा, बट जो नए इनवॉइसेस बनेंगे उसमें आप वैसा करना चाहते हो। तो सबसे पहले तो क्या है कि वो टेली आपको मंथ की स्टार्टिंग डेट का ही अलाउड करता है, यानी अभी सितंबर है तो सितंबर महीने की कोई, जैसे आज सत्रह तारीख है तो अगला दिन अठारह तारीख, तो अठारह तारीख को मैं नहीं कर पाऊंगा। अगर मुझे करना है तो अक्टूबर महीने का डेट से मैं कर पाऊंगा। आप समझ गए कि अभी करंट फाइनेंशियल ईयर के बीच में अगर सेट करना है, invoice number के पीछे फाइनेंशियल ईयर ऐड करना है, तो वो जो नया मंथ आएगा उसकी फर्स्ट डेट को ही आप कर पाओगे। ठीक है, तो आपको क्या करना है कि जैसे ये फर्स्ट, ये अभी करंट मंथ मेरा चल रहा है सितंबर, तो अब मुझे सेट करना होगा तो मुझे अक्टूबर की फर्स्ट डेट का ही मैं लिख पाऊंगा, वही सेट कर पाऊंगा, तो तब तक मुझे वेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा कि आपका तीस सितंबर का जो लास्ट invoice number है, ठीक है, सॉरी, तो आपको क्या करना है, आपको तो आपको क्या करना है, आपको ऐसा करना है कि आपको ये अकाउंट इन्फो, वाउचर टाइप और फिर ऑल्टर में जाना है और सेल्स में जाना है और ये use as a advance configuration को यस करना है। और यहाँ पे तो जो ऊपर जो सेट करना है कि ये विड्थ ऑफ न्यूमेरिकल पार्ट जो भी रखना है आपको, प्रीफिल विथ ज़ीरो रखना है कि नहीं, यस कि नो, वो सब करना है। और यहाँ पे नीचे आके आपको लिखना है फर्स्ट अक्टूबर। सितंबर है इसलिए मैं अक्टूबर लिख रहा हूँ, अगर अक्टूबर होगा तो मुझे नवंबर लिखना पड़ेगा, समझ गए आप। तो सितंबर महीना मेरा करंट मंथ चल रहा है तो उसका जो नेक्स्ट मंथ आएगा वो अक्टूबर आएगा। तो यहाँ पे मुझे लिखना है फर्स्ट अक्टूबर 2020 और स्टार्टिंग नंबर आपको वन ही रखना है। यहाँ पे आपको ऐसा नहीं करना है। अच्छा, अब ये क्या है कि आज सत्रह तारीख है, मैं सत्रह तारीख सत्रह नौ है, मैं सत्रह नौ को ही ऐसा सेट कर रहा हूं कि एक अक्टूबर 2020 से, तो भी आप कर सकते हो। तो मैंने सत्रह नौ को ही tally में ऐसा सेट कर दिया कि एक अक्टूबर 2020 से, और यहाँ पे लिखा स्टार्टिंग नंबर वन और पर्टिकुलर्स में भी मुझे सिलेक्ट करना है ईयरली, और यहाँ पे मुझे लिखना है एक अक्टूबर 2020 से, प्रीफिक्स में रखना है मुझे एस ऑब्लिक, और यहाँ पे मुझे लिखना है एक अक्टूबर 2020 से, सफिक्स में मुझे रखना है फाइनेंशियल ईयर बीस डैश इक्कीस, ऐसा आपको सेट करना है। तो अब क्या होता है देखते हैं कि अभी देखिए कि मेरा सत्रह नौ दो हज़ार बीस का लास्ट इनवॉइस मेरा बना है invoice number बीस, ठीक है। सपोज नेक्स्ट डे होता है अठारह तारीख, मैं अठारह तारीख को एक इनवॉइस बनाऊंगा तो वो इक्कीस नंबर का इनवॉइस बनेगा पुराने मेथड के हिसाब से, यानी उसमें फाइनेंशियल ईयर लिखा हुआ नहीं आएगा नंबर के पीछे, ठीक है। फिर 19 तारीख को एक बिल बनाया मैंने, तो नेक्स्ट नंबर आ गया जिसमें पीछे फाइनेंशियल ईयर नहीं दिख रहा है, जो पुराना मेथड था उस हिसाब से ही invoice number आ रहा है।
ऐसे करते करते आप जब सितंबर के बिल सब खत्म हो जाएंगे और जैसे आपका अक्टूबर आएगा, आप इनवॉइस डालोगे फर्स्ट अक्टूबर का, तो देखिए वो अपने आप जो लास्ट तीस तारीख का जो लास्ट invoice number था उससे प्लस वन करके जो नया invoice number आएगा वो ले लेगा और आपने जो भी प्रीफिक्स और सफिक्स जो भी सेट किया है वो उसके साथ आपका इनवॉइस नंबरिंग शुरू हो जाएगा। तो ये फर्स्ट अक्टूबर का आ गया S oblique double zero two three oblique बीस इक्कीस। ये फर्स्ट अक्टूबर का बिल बनाया मैंने। अभी मैं फर्स्ट अक्टूबर का ये दूसरा बिल बन रहा है जो 24 नंबर है और जिसमें पीछे फाइनेंशियल ईयर अपने आप आ रहा है। ठीक है, एक और बिल बना के देख लेते हैं सेकेंड अक्टूबर का। तो मैंने डेट चेंज किया सेकेंड अक्टूबर, तो ये यहाँ पे ठीक है, सब करेक्ट हो रहा है। देखिए ऊपर invoice number 25, पीछे आ रहा है फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस। अब सपोज नवंबर में मंथ में चला जाते हैं हम लोग, तो मैं एक एक ग्यारह दो हज़ार बीस तो आ गया invoice number सीरीज में 26 नंबर और पीछे फाइनेंशियल ईयर। ठीक है, अब इसको मैं सेव कर रहा हूं। तो इन शॉर्ट अगर करंट फाइनेंशियल ईयर के बीच में आपको नंबरिंग मेथड सेट करना हो, आपको invoice number के पीछे फाइनेंशियल ईयर ऑटोमेटिक tally में आ जाए वैसा ऐड करना हो, तो आपको क्या करना है कि आपको account info, voucher type, alter में जाके आपका सेल्स वाउचर टाइप ओपन करना है। यहाँ पे जाके आपको यूज एडवांस कॉन्फ़िगरेशन वाले ऑप्शन को यस करना है। ये जो ऊपर का जो मेथड है स्टार्टिंग नंबर वो वन का वन रखना है। यहाँ पे विड्थ ऑफ न्यूमेरिकल पार्ट आप जो चाहते हो वो रखना है। प्रीफिल विथ जीरो अगर आपको रखना है तो यस करना है, नहीं तो नो रखना है। और यहाँ पे नीचे फर्स्ट अक्टूबर 2020 स्टार्टिंग नंबर आपको वन रखना है और इस तरह से प्रीफिक्स में आपको जो रखना है वो सेट कर दो और सफिक्स में आपको जो रखना है वो सेट कर दो। तो इस तरह से आप लिख के इस वाउचर टाइप को आप सेव कर दो। तो फर्स्ट अक्टूबर से जो भी नंबर स्टार्ट होंगे उसमें आगे एस लिखा हुआ आएगा और नंबर के पीछे आपने जो भी फाइनेंशियल ईयर लिखा है वो लिखा हुआ आएगा।
और ऐसा सेट करने के लिए आपको फर्स्ट अक्टूबर तक का वेट करने की भी ज़रूरत नहीं है। आज सत्रह नौ है तो मैंने सत्रह नौ को टेली में फर्स्ट अक्टूबर का आ, वो नंबरिंग मेथड सेट करके आपको लाइव दिखाया, यानी आप कल की डेट में भी करना चाहो तो आप कर सकते हो। तो ये थी आज की tally tips. Thank you, thank you very much sir. और मेरी आपकी मेरी आपको एक विनती है कि आ, ये करने से पहले आप टेली का डेटा बैकअप ले लो और बैकअप लेने के बाद आप ये आ, सेट करो। Thank you, thank you very much sir.